हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सरकार द्वारा कक्षा 6-8 तक की कक्षाओं का अध्यापन कार्यक 20 सितंबर से शुरू हो गया है वहीं कक्षा प्रथम से पांचवी तक की कक्षाओं का संचालन 27 सितंबर से शुरू होने जाने से छोटे बालक बालिकाओं में पढ़ाई के प्रती रूची देखने को मिल रही रेवतर कजबे की राजकिये उच्च माध्यामिक विद्याले के दृतिये परिसर में कक्षा एक से आठ तक की कक्षाओं का संचालन हो रहा है विद्याले में कोरोना की गाइडलाइन के अनुसार कक्षाओं में अध्यापन कारे किया जा रहा है वहीं कक्षाओं में एक निश्ची दूरी बनाकर अध्ययन करवाया जा रहा है अध्यापक भगवान सिंग भाटी ने बताये कि सरकार दोरा जारी गाइडलाइन का पालन करके कक्षाव में अध्यापन कारी किया जा रहा है और सभी विध्यारतिओं को कोरोना वारेस के परती सचेद रहने के लिए कहा जा रहा है छात्र छात्राव को हातों को बार बार धोने, मास्क पहनने, आपसी दूरी बनाए रखने, इत्यादी सभी जरूरी बातों के बारे में अफगत करावाया जा रहा है वही कोरोना की दुसरी लहर के कमजोर होने के बाद विद्यालयों में अध्यापन कार्य सुचारू किया जा रहा है जिसके बाद विद्यार्तियों में पढ़ाई के प्रतिक काफी उत्सा देखने को मिल रहा है इस दोरान अध्यापक नर्पत राम सेन, सोमा राम मेगवाल, न पुलूराथा मीना सहीत विद्ध्यावे स्टाफ मौझूद था जागरू टीवी के रेव दर्से विक्रम कुमार डाबी की रिपोर्ट